दोस्तों आज हम इस Hair dryer को repair करेंगे। ये वर्क नहीं कर रहा है बट किसी किसी टाइम पे वर्क कर रहा है। अब इसमें जो भी प्रॉब्लम है उसका जो भी Solution होगा आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। अगर आपके Hair dryer में प्रॉब्लम आ रही है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपको आ, कुछ सीखने के लिए वीडियो देखना है तो आप भी देख सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं Hair dryer के अंदर क्या होता है तो आप भी इस वीडियो को देख सकते हैं। देखिए लोकल कंपनी का है और इसे ऑनलाइन से परचेज किया था, दो तीन दिन पहले ही कस्टमर ने मंगाया था, बट ये लोड सहन नहीं कर पाया। पता नहीं क्या प्रॉब्लम रहा इसमें, बटन से भी रिलेट, ये बटन भी थोड़ा ढीला हो रहा है, ठीक है। उसने बोला कि यार कभी कभी वर्क कर रहा है बट कभी कभी वर्क नहीं कर रहा। चलिए जो भी है इसका Solution अभी आपको मैं बता दूंगा। एंड यहाँ पर बहुत सारे Hair dryer ऑनलाइन पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप लेना ही चाहते हैं भैया ओरिजिनल कंपनी का लीजिए, अच्छी कंपनी का लीजिए, आप सस्ते के चक्कर में ना रहें। अगर दो तीन सौ रुपये का आप देख रहे हैं तो वो ज़्यादा टिक नहीं पाएगा। देखिए दो तीन सौ रुपये में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अच्छी कंपनी का लीजिए, इस तरीके से प्रॉब्लम आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगी। इसके अंदर क्या होता है आप देख सकते हैं, जो लोकल क्वालिटी के होते हैं उसके अंदर आपको लोकल स्विच मिल जाएंगे, लोकल एलिमेंट मिलेगा, लोकल आपको टेक्नोलॉजी इसके अंदर मिलेगी, ठीक है। भाई दो सौ रुपये में अगर वो सेल कर रहे हैं, तीन सौ रुपये में करीब सेल कर रहे हैं, तो भाई उनको प्रोडक्ट भी बेचना है, पैसा भी कमाना है, तो आप लगा सकते हैं कि किस तरीके से आपको सामान मिलेगा। ये खुल गया है और यहाँ पर मुझे लगता है कि इसमें भी कुछ ना कुछ है, मुझे नहीं लगता कि इसको कहीं टूट ना जाए। हाँ यहाँ पर कुछ ये चीज़ हाँ दी गई है जाली, ये भी खुल गई, कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पर इस सेक्शन को खोलने के लिए हाँ खुल गया है। इसके अंदर एक ये गोली सी मिली है, देखते हैं कहीं स्विच के अंदर की तो नहीं है, क्योंकि उसके अंदर है ना गोली रहती है। जिस तरीके से स्विच ढीला हो रहा है तो कहीं ना कहीं, चलिए जो भी है इसको ऑफ करता हूँ, जब करंट न लग जाए भाई। इसमें मोटर यहाँ पर इसके पीछे रहती है। अगर आप एक वीडियो मेरी ऑलरेडी मैंने बना के रखी हुई Hair dryer पर, उसको आप देख सकते हैं डिटेल से। आपको मैं उसमें मोटर वगैरह डायोड वगैरह कनेक्शन बताया हूँ, तो देख लेना, आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। पहले इसके स्विच सेक्शन पे चलते हैं। चलिए इस स्विच की बात करें तो यहाँ पर दो स्विच दिए गए हैं, एक आपका एयर के लिए और एक आपका हीटर के लिए। थोड़ा सा क्लोज करके दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये जो स्विच है आपका दो मोड का है, यानी कि ये आपको फर्स्ट मोड में हल्का सा हीट देगा। मे बी ये अगर 2000 वोट का है, अगर ये 2000 वोट का है तो फर्स्ट स्टेप में 1000 वोट देगा और सेकंड स्टेप में 1000 वोट देगा, यानी कि 2000 वोट आपको दो स्टेप में देगा। इधर फुल करने पे आपको 2000 वोट आउटपुट करेगा। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो स्विच लगे हुए हैं ना, ये 2000 वोट के लिए नहीं है, ये सिर्फ आपके लगभग 500 वोट को सहन कर सकते हैं। ये लोकल स्विच होते हैं, ये आपके 2000 वाट को सहन नहीं कर सकते हैं। भले इसमें 10 एम्पियर का लोड सहन करने की क्षमता यहाँ पर लिखी हुई हो, बट नहीं करते हैं, ठीक है।
चलिए इसको हम इस गोली को किनारे करते हैं। जैसा कि स्विच बाहर से मैंने बोला था कि ये हल्का सा इस तरीके से लूज़ हो रहा है, फिर भी हम देखना चाहेंगे ये गोली कहीं इसके अंदर की हो तो नहीं है। हाँ इसी के अंदर की है, बट यहाँ पर ऐसा क्यों लग रहा है कि ये गला हुआ है। एक सेकेंड, चलिए लगा के देखते हैं सबसे पहले ये किस तरीके से था। एक सेकेंड भाई, गलती नहीं करनी इसको लगाने में। यहाँ पर इस तरीके से एक बार मुझे यहाँ पर इसको फिट करना पड़ेगा। इसकी पोजीशन मैं भूल गया, मुझे लगता है कि वीडियो कट करके मुझे बैक जाके इसकी पोजीशन देखनी पड़ेगी। अगर हम इसको उल्टा लगा देंगे, इस तरीके से लगा देंगे तो फिर दिक्कत आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसको इस तरीके से इंडिकेट किया गया है। तो एक बार मैं वीडियो को कट करता हूँ और बैक करके वीडियो को इसकी पोजीशन देखता हूँ, क्योंकि वीडियो पे रिकॉर्ड हो चुका है और मेरे आंखों ने इसको रिकॉर्ड नहीं किया। चलिए फाइनली इसकी पोजीशन पता चल गई मुझे। रिकॉर्डिंग में ये चीज़ कैप्चर हो गई थी, अच्छी बात यह है कभी-कभी रिकॉर्डिंग का अपन फ़ायदा भी ले लेते हैं, ठीक है। तो इधर पे ये देखिए ज़ीरो जिस तरफ था वहाँ पर दो पिन थी, कुछ इस तरीके से। चलिए इसको हम अच्छी से बैठाएंगे। देखिए अब वो मज़ा आ रहा है जो आना चाहिए, मज़ा आ गया। तो यही तो फीलिंग चाहिए भाई स्विच पे। वो आ, गोली की वजह से कहीं ना कहीं रह गया होगा। हाँ इतना है कि यार चलो स्विच काम कर गया, कहीं गला नहीं है। अगर गल जाए तो क्या करें, अगर गल जाए तो आपने ऐसा ही स्विच परचेस करके डाल देना है भाई, भले ही ए रेड वाला गला हो, भले ब्लैक वाला गला हो, जिस कलर का आपका गला हो, ये एयर वाला है, एयर की, ये एयर के लिए है, ये आपका हीटर के लिए है। तो यहाँ पर इन्होंने सेपरेट दिया हुआ है दोनों का, किसी किसी में सिर्फ एक ही स्विच मिल जाता है, बट इसमें सेपरेट हीटर के और एयर के स्विच मिल जाते हैं। तो फ़ायदा इस चीज़ का है कि आप यहाँ पर मैनुअली इसमें एयर को भी कंट्रोल कर सकते हैं, हीटर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसको ऑफ कर देंगे तो हीटर काम नहीं करेगा। चलिए एक बार मैं इसको चलाता हूँ, उसके बाद ही पता चल चलेगा कि भाई ये काम कर रहा है कि नहीं। ये मे बी मास्टर है, यानी कि ये आपके हीटर के साथ एयर को भी कंट्रोल, ये मेन मास्टर मुझे लग रहा है। चलिए देखते हैं, इसको हम पहले इसमें रखते हैं और इसको हम रखते हैं एक स्टेप पे। चलिए ऑन करके देखते हैं। नो, नॉट वर्किंग। चलिए एक बार मैं इसके स्विच को ऑन करके, एक सेकेंड, मैं इसको स्विच को हटाता हूँ और देखता हूँ। स्विच का भी मुझे इशू नहीं लग रहा है। एक बार फिर से चला के इसके मेन कॉर्ड को भी एक बार देख लूँगा, कहीं मेन कॉर्ड की प्रॉब्लम तो नहीं है। नो, इसको लगा के भी भाई नो, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। स्विच तो repair हो गया, चलो अच्छी बात है। अब एक काम करूँगा, इसके मेन पे मेन पे वोल्टेज चेक कर लूँगा, मेन पे यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लूँगा। एक यहाँ पर ये जो कॉर्ड है ना, कॉर्ड कहीं शॉर्ट वगैरह तो नहीं है, क्योंकि कभी-कभी दिक्कत भी हो जा रही है, तो एक बार कॉर्ड पे भी वोल्टेज चेक कर लूँगा। वायर लोकल दी होती है, फिर भी एक बार चेक कर लेंगे हम। थोड़ा सा इसको दूर रखेंगे भाई, कहीं अचानक से चल पड़ा, क्योंकि अभी मैंने ऑन किया हुआ है, क्योंकि ऑन पे ही हम इसमें वोल्टेज चेक कर पाएंगे। एसी 700 पे रख लेना है और वोल्टेज चेक करनी है। अगर कहीं वायर वगैरह हिल गई, अचानक से ऑन हुआ तो फ़ैन में हाथ हमारा लग सकता है, इसलिए थोड़ा सा केयरफुली हमें काम करना रहेगा। ये वायर आ रही है, दो वायर आ रही है, एक वायर वहाँ से अटैच है, एक वायर यहाँ से अटैच है। देखते हैं यार, मेन कॉर्ड पे ही देखिए, ओहो मेन कॉर्ड पे वोल्टेज नहीं आ रही है। देख लो यहाँ पे आप, मेन कॉर्ड पे वोल्टेज नहीं आ रही है। एक काम करते हैं यार, हमारे कुछ दिन पहले हमने इस वोल्टेज डिटेक्टर को लिया था, इसी से क्यों ना डिटेक्ट करें कि फॉल्ट कहाँ से है, ये कब काम आएगा। हम्म, चलिए थोड़ा सा मैं पहले इसको ना इसकी पोजीशन चेंज कर लेता हूँ, फ़ैन की पोजीशन उधर को कर लेता हूँ और इस कॉर्ड को सीधा कर लेता हूँ। इसलिए कस्टमर ने एक बार मुझे बोला भी था यार हिला हिला के चल रहा है, मे बी कॉर्ड में कहीं ना कहीं वायर लूज रही होगी अंदर या जल चुकी होगी हैवी लोड की वजह से। हालांकि 2000 वाट का है तो लगभग घर में 10 एम्पियर की एमसीबी होनी चाहिए प्रोटेक्शन के लिए, वरना ये बार बार ना वायर को जला देगा, क्योंकि ये वायर की क्वालिटी भी खास नहीं है। 2000 वोट के लिए तो ये कॉर्ड की वायर की क्वालिटी है ही नहीं। चलिए फिर भी हम चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखो आप, ध्यान दो इस पर, एक सेकेंड, ये सीरीज बल्ब में कनेक्ट किया हुआ क्योंकि ये काम हम सीरीज में ही करते हैं, सेफ रहता है। इसको हमने एसी पे सेट करा है। नहीं यार एसी तो आ ही नहीं रही है, कहीं पे भी नहीं आ रही। हम्म, नहीं आ रही है। काम करते हैं इसकी लीड को पलट देते हैं एक बार, लीड को पलटते हैं। अरे अभी आ रही है, यानी कि एक वायर ठीक है इसके अंदर की, एक वायर ख़राब है डेफिनेटली। दिखाता हूँ आपको मैं, ऐसे भी पता कर सकते हैं एक वायर कौन सी ख़राब है, ये यहाँ पे पता चल जाएगा। अपन इसको साइड करते हैं, ये टेस्टर से भी आप देख लीजिएगा कौन सी वायर ख़राब है वो यहाँ पर पता चल। देखिए ये वायर सही है क्योंकि इसमें हमारा ये फेज आ रहा है देखो, और ये वायर देखिए इसमें भी फेज आ रहा है क्योंकि ये यहाँ से घूम जा रहा है, इसके अंदर से घूमते हुए फेज उधर चला जा रहा है। मल्टीमीटर से भी आपको दिखाता हूँ, एक सेकेंड, तीनों से आपको दिखा दे, दिखा दिया मैंने। देखिए दोनों अगर आपको फेज दिखाई देने लगे तो समझ लीजिए अंदर से घूम के उसमें दिखा देगा वो फेज। चलिए मल्टीमीटर को हमने रख लिया है कंटिन्यूटी की रेंज पे, और यहाँ पर ध्यान दो, ये है आपका Blower, sorry hair dryer. देखो इस पर हम लगाते हैं और इस पर हम चेक करते हैं किसी एक वायर पे, इस पर रख के इसमें चेक करते हैं, ये बिल्कुल सही है। और उसमें चेक करते हैं, अब देखिए इसके साथ इसकी कंटिन्यूटी नहीं आ रही भाई, ये ख़राब है हमारी, ये वायर कहीं ना कहीं से लूज है। ये देखिए रेजिस्टेंस कितना दिखा रहा है, देख लो। अब यहाँ पर अगर वहीं से नहीं आ रहा तो एक सेकेंड, एक काम, ये देखो पता चल गया भाई फॉल्ट कहाँ से है। ज़्यादातर फॉल्ट यहीं से देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कस्टमर ने बोला भाई हिला के चल रहा है और कभी-कभी अचानक से चल जा रहा है, तो देखो ये देखो, ये देखो भाई, समझ गए आप, यहाँ पर ये, ये देखो अभी हिलाया और इस जगह पे हीट भी हो रहा है, ये देखो चल रहा है ना। सीरीज का बल्ब इसलिए चल रहा है क्योंकि 2000 वाट का है, इसीलिए सीरीज का बल्ब जल रहा है। और ये देखो हिलाऊंगा, छोड़ दूंगा, ये बंद हो जाएगा। ये देखो, ये देखो, तो यहीं से फॉल्ट है हमारा। इसको कट करते हैं और आपको दिखाते हैं। डेफिनेटली यहीं से फॉल्ट है, एक वायर अंदर से हमारी जली हुई है। 2000 वाट के लिए ये वायर नहीं बनी है, मैं कस्टमर से पूछ लूँगा, अगर वो बोलेगा तो मैं इसमें दूसरी वायर डाल दूँगा। चलिए अब इसको मैं जोड़ के आपको दिखाता हूँ। अब ये परफेक्टली, परफेक्टली वर्क करेगा। चलिए देख लो, लगाते ही हमारा सीरीज बल्ब चल गया है और ये भी चालू हो गया है बिल्कुल सही तरीके से। देखा, जो भी प्रॉब्लम थी हमारी इस पे से थी। अब यहाँ पर देखो, मैं इसको हटा दिया हूँ और इन दोनों को आपस में अटैच करके हम सीरीज बल्ब पे लगाएंगे। देखो तो यहाँ पर इसको लगा के आपको दिखाता हूँ। ये देखो सीरीज बल्ब हमारा नहीं जला। देखो यहाँ पर आप देख रहे हो, दोनों वायर मैंने अटैच करी है आपस में और हमारा सीरीज बल्ब नहीं जल रहा है। देखो आपस में अटैच करी है तो यहाँ पर सीरीज बल्ब हमारा नहीं जल रहा है। ये देखो आपके सामने है, नहीं जल रहा है। तो प्रॉब्लम कहाँ से है? प्रॉब्लम इसी के अंदर से है। तो हमें ये प्लग चेंज कर देना है और हो सके तो ये वायर भी चेंज कर लें। अभी तो फॉल्ट हमें पता चल गया प्लग से है और बाकी हमने स्विच को भी repair कर लिया है। लेकिन कभी-कभी आपका फॉल्ट हमारा स्विच से भी आ सकता है, फॉल्ट इसके अंदर एलिमेंट से भी आ सकता है। फॉल्ट हमारा अगर आपके एयर पास नहीं कर रही तो मोटर से भी फॉल्ट आ सकता है। अगर आपका हीट नहीं हो रहा है तो एलिमेंट का भी इश्यू हो सकता है।
कभी-कभी स्विच का भी इशू हो सकता है, तो स्विच को भी एक बार चेक कर लें। स्विच को आप ऐसे कंटिन्यूटी मोड में चेक कर सकते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से कंटिन्यूटी मोड में स्विच को चेक कर सकते हैं। ये देखो, ऑफ करोगे तो स्विच काम नहीं करेगा, ऑन करोगे तो स्विच काम करेगा। तो इस तरीके से इस स्विच को भी आप कंटिन्यूटी पे चेक कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। ऑफ कर दोगे काम नहीं करेगा, ऑन करोगे तो काम करेगा। ठीक है, बहुत ही आसान है इसको बनाना या फिर repair करना। ठीक है, बाकी एक वीडियो और सजेस्ट करूंगा, उसमें आप टोटल देख सकते हैं इसके अंदर का। अभी मैं इसको repair नहीं करूंगा क्योंकि कस्टमर ने अभी मेरे को बोला नहीं है कि इसमें प्लग लगाना है या फिर नहीं है। प्लग लगाना रहेगा मैं तो उसको सजेस्ट करूंगा कि वायर भी चेंज करें, अगर बोलेगा तो मैं वायर भी चेंज कर दूंगा। बाकी आपको फॉल्ट दिखा दिया। चलिए एक बार मैं फाइनल इसको चला के आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी लोगों का कमेंट हो सकता है। तो चलिए एक बार मैं इसको चला के भी दिखा देता हूँ। चलिए फाइनली इसको पैक करता हूँ, क्योंकि बाद में खोल लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके वायर को चेंज करने के लिए बाहर बाद में मैं खोल लूँगा। फ़िलहाल अभी आपको एक चेक करवाने के लिए मैं इसको चला लेता हूँ। स्विच को इस तरीके से यहाँ पर हम फंसा लेते हैं और वायर लग चुकी है और ये कुछ इस तरीके से हमारा फ़िलहाल इस तरीके से लगा लेते हैं। बाद में मैं अच्छी तरीके से इसको पैक करूँगा। चलिए चलिए अब मैं इसको एम्पियर वाले में अटैच करता हूँ। एक सेकेंड, अभी इसको एम्पियर वाले में अटैच करूँगा इसमें, क्योंकि सीरीज में ये प्रॉपर नहीं चलेगा। चल गया है ये, ये हीटर है और ये ऑफ हो गया। एक स्टेप है, अब ये हाँ ये तेज चल गया, ऑफ हो गया। ठीक है, ये हीटर का है और ये एयर का। चलिए ठीक है, हो गया ना, प्रॉपरली काम कर रहा है ना। चलिए अब मैं इसको अभी पैक नहीं करूँगा, मैंने आपको बोला कि कस्टमर से पूछ के मैं इसको इसमें वायर वगैरह और इसमें प्लग वगैरह लगाऊंगा। फिलहाल पसंद आए तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर लेना। डिटेल से समझाने के लिए थोड़ा सा वीडियो लंबा बना, इसके लिए सॉरी, बट सीख गए हो तो एक प्यारा सा कमेंट अवश्य कर लेना। Thank you so much watching this video.